तो दोस्तो यदि आपको गेम खिलना अच्छा लगता है चाहे किसी भी टैप का गेम हो तो आप जिस भी गेम को खिलते है उस वले गेम का विडियो बना के यूटूब और फेस्बूक पे छोड़के पैसा कामना चाते है तो वाई लूग आप अपने मोबायल के मद्धों से यूटूब के अंदर एक गेमिंग यूटूब चैनिल क्यासे आप बना सकते हैं इस पर मैंने कुछ दिन पहले ही विडियो बनाया है जिसका लिंक आप सबको इस वीडियो का डिस्कप्शन बॉक्स पर देखने को मिलेगा तो दोस्तों अपना गेम बले का विडियो फेसबुक पे छोड़के पैसा कामना चाते हैं तो इसके लिए फेसबुक के अंदर आपको आपने एक पेज क्रियेट करना होगा तो फेसबुक के अंदर पेज बनाने का भी एक सही तरीका होता है जो कि आप सबको इस वीडियो क ही है कि आपके मन में जो भी नाम आते है उस नाम से ही आप पेज बना ले दोस्तों ऐसा नहीं करना है सही नाम ढूंड़ने का वे एक सही तरीका होता है जो कि आप सबको इस बीडिकर अंदर जानने को मिलेगा इसी के साथ दोस्तों आपको अपने Facebook पेज के लिए एक अच्छ लेटिंग्स भी होता है जिसे इनेबल करना होता है तो साड़ा कुछ मनें इस वीडियो को अंतर आप सब को सही से दिखाया है और समझाया है तो यह दिए आप अपने लिए एक फेश्बूक पेज बनाना चाहते है और अपना गेम बलेगाए वीडियो फेश्बूक पे छोड अपने फोन में प्रियूइब प्रेश्टाब ऑपन और जैसे कि आप अपना hmg कर लिया है घोग के लियाए तो आप अपनाईटी चाहिए तो पर अपना तो आप अपना Facebook पेज के लिए एक अच्छा सा नाम ढून लीजिएगा तो आपना Facebook पेज के लिए नाम ढूनने का क्या सही तरीका है चलिए भी आप लोगों को दिखाते हैं तो इसके लिए दोस्तों आप यहाँ पे सर्ज वाला आइकोन पर सिंपल से क्लिक करिएगा उसके पर दोस्तों आप जोभी नाम रखना है वो आप अपने मन में सोच लीजिएका तो जो भी नाम आप अपने पेज के लिए सोचेंगे उस नाम को सबसे पहले आप यहाँ पे सार्ज पर में डाल के सार्ज कर देख लीजिएका कि उस नाम से दूसरा कोई page पहले से ही बना हुआ है या नहीं यदि पहले से ही page बना हुआ है तो उस नाम से आप पेज मत बनाईएगा तो मान लीजी कि आप अपना page का नेम total gaming रखना चाते है यह सोचे है तो सबसे पहले यहाँ पे total gaming डालते है उसके बाद search पे click करते है तो ऐसे में आप सब यहाँ पे देख सकते है कि total gaming नाम से यहाँ पहले से ही बहुत बड़ा page बना हुआ है जैसे कि आप सब को पाता होगा कि यह अज्यू भाय का page है तो आप आप सब को एक ऐसा नाम ढूंदना है जिस नाम से पहले से ही कोई channel मतलब कोई page ना बना हुआ हो जैसे कि फिर से मैं यहाँ पे देख सकते हैं कि इस नाम से एक भी page यहाँ पे दिखाया गया लेकिन दोस्तों जैसे ही मैं यहाँ पे search box के अंदर technical top gaming डालके search पे click करता हूँ तो ऐसे मैं आप सब यहाँ पे देख सकते हैं कि इस नाम से एक भी page यहाँ पे बना हुआ नहीं है जैसे कि आप सब यहाँ पे देख सकते हैं इसका मतलब दोस्तों मैं अपना page का नाम technical top gaming रख सकता हूँ तो ऐसा ही दोस्तों आपको एक ऐसा नाम ढूनना है जिस नाम से प चलिए भी आप लोगों को दिखाते हैं तो लोगों बनाने के लिए मैंने गोगोल से एक फोटो ले लिया है जैसे कि आप सब यहाँ पे देख सकते हैं तो आप लोग भी गोगोल से फोटो ले सकते हैं इसके अलबवा आप अपना खुद का फॉटो से ही लोगों बना सकते हैं उसके बाद दोस्तों Play Store से आपको एक app इण स्टोल करना है जिसका नाम है दोस्तों FixR तो इस ऐप को शिम्मली से open करना है उसके बाद इस प्लास बला इकन पर क्लिक करना है, इडिटे फॉटो पे बिडेस करना है, उसके बाद इस फॉटो को चूज कर लेना है, जैसे कि मैंने यहाँ पर इस फॉटो को चूज कर लिया है, उसके बाद दोस्त आपको यहाँ पर लास्ट में आना है, तो यहाँ पर आ लिए गया है तो इसे आपको यहाँ पर फूल करके 100 कर देना है उसके बाद बीजी कलर पर प्रेस करना है और ग्रीन को चूस करना है उसके बाद दूस्तों आपका जो सेफ होगा वो ग्रीन में बदल जाएगा उसके बाद यहाँ पर प्रेस करना है उसके बाद नीचे आपको से जुम करके पुरा ही rate में बदल देना है जैसे कि यहाँ पर अपसन दिया गया है इसके माध्यम से उसके बाद यहाँ पर यहाँ पर प्रेस करके एक बलाक वला बैग्गराउंड यहां से में ले लूँगा जैसे कि यहाँ पर मैंने ब्लैक वाला बैग्राउंड ले लिया है, उसके बाद, दोस्तों, यहाँ पर पहले से ही लिखा हुआ है, इसको मैं यहाँ पर hide कर दूँगा, कुछ इस टैप से, इसके बाद दोस्तों, अपना page का जो name है, उस name को मैं यहाँ पर डाल दूँगा, तो इसके लिए प्रेस करना है उसके बाद एक बाटर लगा देना है चाली मैं यहां पेलाकर ब्लाकरं कर बादर लगा देता हूं तके दीखने में अच्छा लगे उसके बाद यहां पर र एप को अपने फोन में इंस्टॉल करना है। उसके एक ज़ूटिल से क्लिक करना है। तो यहाँको ऐसे सिसनाली यूज विप करता हूँ अपना विडियो का थमनल बगरा बनाने के लिए। इस एप 두-doll एक सब्चangel अप Lincoln siana नला सकती है तो YouTube Core-deut तो इसके पर मैं सिंप्लिस से क्लिक कर दूँगा तो वाई लोग किसी भी photo को अपकर स्टोमेज कर सकते है चलिए सबसे पहले यहाँ पर जो lady का photo दिया गया है इसे change कर देते है तो इसके लिए यहाँ पर replace कर दूँगा उसके बाद यहां पर मेरे गलरी open हो चुका है और जो लोगों मैंने बनाया है उस लोगों को मैं यहां पर चूस कर लूँगा तो यह दखें दूस्तों यहां पर लोगो add हो चुके है उसके बाद side में जो text का design दिया गया है तो इस बले text को मैं यहां से हटा के अपना page का name डाल दूँगा तो वाई लोग आप इस app के माध़म से अपना Facebook page के लिए एक professional cover photo बना सकते है जैसे कि वाई लोग मैंने यहां पे अपना page का name technical top gaming डाल दिया है उसके बाद यहां पे इस तीर के निशन पर click करना है तो ऐसे ही दोस्तों आपके cover photo होगा वो आपके गलर्डी में safe हो जाएगा तो ऐसे ही दोस्तों आप सबको ये तीन काम करना है कि अपना page के लिए एक अचा सा नाम ढूलना है और एक अचा सा logo और एक अचा सा cover photo बनाना है उसके बाद दोस्तों आप अपना Facebook page बनाने के लिए full ready हो जाएंगे चले भी आप लोगों को दिखाते हैं कि कैसे आप लोग अपना Facebook page बना सकते हैं तो इसके लिए simply से आप अपने phone में अपना Facebook आपको open करिएगा और अपना ID से login कर लीजिएगा उसके बाद दोस्तों यहाँ पर 3 line पर प्रेस करना है तो नीचे आपको page का option देखने को मिलेगा इस पर simply से दवा देना है उसके बाद आपको यहाँ पर first number पर ही create का option देखने को मिलेगा जिस पर आपको simply से click करना है और यहाँ पर get started बना option पर प्रेस करना है जो कि है दोस्तों category इसका मतलब दोस्तों आप अपने page पे किस category का वीडियो डालना चाते है वो आपको यहाँ पर डालना है तो भाई लोग यह दिए आप gaming वीडियो अप्लोड करना चाते है तो इस case में आप यहाँ पर search बार में type करिएगा कि gaming उसके बाद नीचे आपको gaming video creator के एक option देखने को मिलेगा इस पर आपको simply से दबा देना है तो यही है दोस्तो gaming channel का category तो इससे आपको यहाँपे चूश करना है इसके साथ दोस्तो फिर से आपको यहाँपे gaming डालना है तो और एक category आपको यहाँपे देखने को मिलेगा चले अब आप लोगों को बता देते हैं तो वाइलोग में आप लोगों को बता दू कि बायों के अंदर आपको छोड़ा सा वाड में लिखना है कि आपके चैनल पर क्या होता है मतलब किस टाइब का वीडियो आप छोड़ते हैं वो आपके यहाँ पे थोड़ा सा explain कर देना है क्योंकि भाई लोग बायों के अंदर जो भी आप डालेंगे वो दोस्तों आपके page name के नीचे दिखाया जाएगा तो बायों के अंदर कुछ ऐसा डालना है ताकि लोगों को पता चले कि आपका channel किस काटेगोरिका है और आपके channel पे क्या-क्या होने वाला है तो भाई लोग जैसे के मैंने यहाँ पे डाले है कि दोस्तों इस page पर आप सबको गीम से related take videos देखने को मिलेगा तो कुछ इस type से छोटा सा word में आपको explain कर देना है ताकि लोगों को समझ भे आए कि आपका page किस काटेगोरिका है उसके बाद नीचे contact का आप सुन दिया गया है तो ऐसे में आप यहाँ पे अपना website इसके अलबा YouTube channel है तो उसका link आप यहाँ पे डाल सकते है इसके अलबा email ID डाल सकते है दोस्तो आप यहाँ पे जो भी contact details देंगे तो आपका जो viewers होगा आपके साथ इस contact details के माद़ों से contact कर सकते है तो दोस्तो चली मैं यहाँ पे website के अंदर अपना YouTube channel का link डाल देता हूँ जिससे क्या होगा कि यदि कोई मेरा viewers मतला page का viewers उस link पे click करेगा तो direct मेरे YouTube के channel पे पहुंच जाएगा जैसे के मैंने यहाँ पे अपना YouTube channel का link कॉपी कर लिया है यहाँ पे paste कर देता है तो यहाँ पे add हो चुके है उसके बाद यहाँ पे मैं अपना email ID डाल देता हूँ तो मेरा viewers मुझे email ID पे भी contact कर सकते है उसके बाद यहाँ पे next करते है नहीं दोस्तों यहाँ पे next नहीं करना है कि कोई नीचे location भी डालना है तो location के अंदर दोस्तों आप अपना address, city और zip code मतलब postal code मतलब जो pin code होता है वो आपके यहाँ पे डाल देना है तो address बाले box के अंदर आप अपना state और country का name दे सकते है इसी के साथ city के अंदर दोस्तों आप अपना गाउं या फिर सहर का name डाल दीजिएगा इसके अलबा zip code मतलब postal code जो pin code होता है उसे अप डाल दीजिएगा उसके बाद यहाँ पे नीचे आना है और always open पे tick mark लगाना है उसके बद उस्तों आप next पे क्लिक कर देना है उसके बाद आपके सामने एडिट action बटन का option देखने को मेलेगा इसपे आपको simply सी click करना है और यहाँ पे ट्राइइट पे प्रेस करना है ट्राइट पर प्रेस करने के बाद आपके सामने कापी सड़े option देखने को मिलेगा लेकिन आप लोग में आप लोग को बता दू कि यदि आप वीडियो अप्लोड करना जाते हैं तो इस केस में किसी भी option को ही आप चूस मत करिएगा यहाँ पर मैसेज पर टिकमक लगा हुआ ह इसे ही रहने देना है उसके बाद यहाँ पर पे पे giving करना है उसके बाद यहाँ पर पे पर फेसबुक प्रेंड dzisiaj यहाँ पर दिखाए जायेगा तो आपके वाट सिलेक्ट ऑल पर क्लिक और करना है इससे क्या होगा कि दोस्तों आपके Facebook ID पे जितने भी आपका Facebook Friend है सारे Friend के उपास notification चला जाएगा जिस notification पे क्लिक करके आपका Facebook Friend आपका page को like या फिर follow कर सकते है उसके बाद यहाँ पे next पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है जैसे हैं वैसा ही रहने देना है तो आपको बाद simply से यहाँ पे done पे प्रेस कर देना है प्रेस करते ही दोस्तों आपका जो page है वो create हो जाएगा जैसे हैं आप सब यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरा जो page है वो यहाँ पे create हो चुका है तो याँ पे logo add हो चुके है याँ पे save पे klik करते हैं उसके पद cover photo वाइपा क्यामरा पे klik करके है याँ पे upload photo वाले option पे press करके जो cover photo मैं ने बनाया था उसको भी आपनाया था उसको भी यहाँ पे तो आभी मैं चाहूँ तो इस वाले पेज पे वीडियो अपलोड कर सकता हूँ तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूँ कि फेसबुक पेज को create करने के बाद फेसबुक पेज को handle करने के लिए आपको अपने फोन में एक एप निस्टल करना होगा जिसका नाम है दोस्तों create और studio तो इस वाले app को play store से install करने के बाद simply सब open करिएगा उसके बाद जिस वाले facebook id से आपने page बनाया है उस वाले facebook id का email password डाल के यहाँ पे login कर लीजिएगा उसके बाद आपका जो page है वो आपके सामने दिखाया जाएगा उसके बाद दोस्तों आप इस वाले app के मादों से अपना page का page performance से कर सकते है जैसे कि आप सब यहाँ पे दीख सकते है तो दोस्तों यह अपका gaming video है तो कैसे आप अपना gaming video को सही तरीके से facebook page में upload कर सकते है इस पर मैं जल्दी video बना दूँगा तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आप सब ने जान लिया है कि कैसे अपने mobile के मद्धों से एक facebook page बना सकते है इसी के साथ दोस्तों facebook page के अंदर कैसे video upload करते है यह दि आप इस पर video लेना चाहते है तो इसके लिए आप लोग comment पर बता दीजिएगा जिस पर मैं जल्दी video बना दूँगा जो कि आप सब को इस video के description box और in the screen मतला भी हाँ पर side में आप सब को देखने को मिल जाएगा तो फ़ाई लोग आज के इस video के अंतर बतने बतना था वीडियो के बतने तो लाक कर दीजिएगा और comment में कोई सवाल होगा तो उन्चे comment कर दीजिएगा और देखने अभी तक मैं चल्द को सब्सक्राइब नहीं किये है तो निचे दिया गया सब्सक्राइब बटन में क्लिका के साथी में बेल लेकुन दबाखे और बसर कर लिजिएगा इससे क्या होगा कि जब भी मैं कोई निवीडियो डालूँगा तो उसका नोटिफाइब कर दिया जाएगा तो चल्द दोस्त आज के लिए वाई मिलते है येगला वीडियो पर